Uttar Pradesh लगातार गवर्नमेंट vacancy से निकाल रहा है। इससे पहले उत्तर प्रदेश में स्टेनोग्राफर एसआई की vacancy आई हुई थी। फिर मैंने आपको computer operator grade A मैं भी आपको एक्चुअली मैं उत्तर उस वो भी पुलिस विभाग में ही थी, उसका बारे में मैंने आपको बताया था। आज लेकर आया हूँ उत्तर प्रदेश पुलिस में प्रोग्रामर ग्रेड टू की पदों पर भर्ती निकाली गई है, जिसके बारे में मैं बताने वाला हूँ। यदि आप चाहते हैं प्रोग्रामर बनना, आपको पता है स्वाभाविक सी बात है प्रोग्रामर की अगर जॉब है तो यहाँ कंप्यूटर बैकग्राउंड से कोई क्वालिफिकेशन मांगा गया होगा। यदि आप कंप्यूटर बैकग्राउंड से क्वालिफिकेशन रखते हैं तो ये वीडियो देखिएगा, ये वीडियो आपके लिए यूजफुल हो सकता है। और यदि आप नहीं रखते हैं तो वीडियो को छोड़कर जा सकते हैं, कोई इशू नहीं है, आप अपना टाइम वेस्ट बिल्कुल मत करिएगा। हाँ, यदि आप कंप्यूटर बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं और आप कोई प्रोग्रामिंग से रिलेटेड जॉब करना चाहते हैं तो डेफिनेटली आपको यहाँ रुकना चाहिए। ग्रेड पे बहुत अच्छा है, छियालीस सौ ग्रेड पे बहुत बेहतर होता है, है ना। यहाँ जनरल की vacancy 24 है और ईडब्ल्यूएस की 5 है, अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी की 14 है, अनुसूचित जाति की vacancy एक्चुअली 11 है और अनुसूचित जनजाति की vacancy 1 है। टोटल 55 vacancy है। मैं आपको यहाँ एक बात क्लियर कर देता हूँ बच्चों कि यदि आप यूपी के से बिलोंग करते हैं तो आप किसी भी कैटेगरी में फॉर्म फिल कर सकते हैं, जिस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं उसमें फिल कर सकते हैं। लेकिन यदि आप एमपी के बच्चे हैं और यूपी में ये फॉर्म फिल करने जा रहे हैं तो फिर आप चाहे किसी भी कैटेगरी के हो, आपको यहाँ अनारक्षित कैटेगरी में ही जाना होगा, यानी आपको यहाँ आरक्षित कैटेगरी यानी जो है हमारा जनरल कोटा में ही फॉर्म फिल करना होगा। यहाँ डिस्कस कर लेते हैं मेरे बच्चा, फॉर्म फिल करने की जो समय सारणी है उसमें ऑनलाइन आवेदन 7 तारीख से स्टार्ट हो गए हैं, 28 तारीख तक चलने वाले हैं और 30 तारीख तक आप इसमें संशोधन कर सकते हैं। यहाँ आवेदन जो शुल्क है वो चार सौ रुपए है। चार सौ रुपए शुल्क में आप यहाँ चार सौ रुपए शुल्क दे सकते हैं, यानी चार सौ रुपए के लगभग लगभग आपका चार्ज रहेगा जो कि आवेदन भरते समय आपको देना होगा। यहाँ योग्यता की बात करें मेरे बच्चा तो यहाँ शैक्षणिक जो योग्यता की हम बात करें तो शैक्षणिक योग्यता में यहाँ बातें हैं कि भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से स्नातक उपाधि या सरकार द्वारा आपके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई अर्हता, मतलब कि आपने क्या किया होना चाहिए यार, आपको ग्रेजुएशन होना चाहिए। अब जरूरी नहीं है कि आप कंप्यूटर में ही ग्रेजुएशन हो, आप किसी भी डिपार्टमेंट में ग्रेजुएशन, किसी भी सब्जेक्ट से ग्रेजुएट है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, है ना। भारत सरकार के डिपार्टमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स है ना, agree accredited in computer and communication यानी D O E A double C विभाग से कंप्यूटर का ए लेवल परीक्षा आपने पास की होनी चाहिए। मतलब अगर एमपी के देखो जी, एक होती है Uttar Pradesh के अंदर ओ लेवल परीक्षा और एक होती है ए लेवल परीक्षा। एक्चुअली में हमारी जो ओ लेवल परीक्षा होती है वो होता है डीसीए, और जो ए लेवल परीक्षा होता है एमपी में उसे बोलते हैं पीजीडीसीए, ठीक है। पीजीडीसीए ए लेवल परीक्षा के अंतर्गत आ जाता है और डीसीए ओ लेवल परीक्षा के अंतर्गत आ जाता है। यदि आपके पास ग्रेजुएशन है और आपने डीसीए कर रखा है तो आप ये फॉर्म फिल कर सकते हैं। लेकिन यदि आपके पास यार कंप्यूटर साइंस में ही ग्रेजुएशन है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में ग्रेजुएशन है, इलेक्ट्रॉनिक्स में ग्रेजुएशन है, तो आपको ये अलग से पीजीडीसी की आवश्यकता नहीं है, आपका वही मार्कशीट काम कर जाएगा। इसके अलावा यहाँ लिखा है भारत में विधि द्वारा स्थापित विश्वविद्यालय विज्ञान स्नातक या कंप्यूटर विज्ञान या एक्चुअली में सूचना प्रौद्योगिकी या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स की उपाधि के साथ कंप्यूटर विज्ञान में स्नातक डिप्लोमा, यानी आपका क्या किया हो वो बात मैंने बता दी आपको। क्या हो दोस्तों, या तो आपका कंप्यूटर साइंस में डिग्री हो आपके पास, या आईटी में डिग्री हो आपके पास, या इलेक्ट्रॉनिक्स में डिग्री हो। इन तीन चीजों में यदि आपने कोई ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन कर रखा है तो भी आप ये फॉर्म फिल कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना जी। चलेगा। और यहाँ दूसरी वाली बात की अगर हम बात करें दोस्तों, आई एज की यहाँ बात की जाए, आयु जो है वो सात तेईस तक, यानी एक सात तेईस तक इक्कीस वर्ष की आयु प्राप्त कर ली हो और तीस वर्ष से अधिक की आयु प्राप्त ना की हो, यानी आप वो इक्कीस वर्ष से तीस वर्ष के बीच का बंदा होना चाहिए, ना ही इक्कीस से कम का हो और ना ही तीस से ज्यादा का हो। और उसके यहाँ अलग-अलग प्रकार की छूट भी मिलेगी। एक्चुअली में अन्य पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और ऐसे अन्य श्रेणी के अभ्यर्थी जो केवल Uttar Pradesh के मूल निवासी हैं उन्हीं को छूट मिलेगी जो Uttar Pradesh के हैं, बाहर की को नहीं मिलेगी। कि अधिकतम आयु सीमा में छूट अलग-अलग प्रकार से यहाँ होगी। अगर आप चाहते हैं कि एज पर मैं कुछ और छूट की वीडियो बनाऊं तो आप मुझे बता दीजिएगा, मैं वो भी बता दूंगा। या शारीरिक स्वस्थता के अंदर क्या होना चाहिए दोस्तों, शारीरिक के अंदर एक्चुअली में किसी अभ्यर्थी को सेवा से किसी पद पर तब तक नियुक्त नहीं किया जाएगा जब तक कि मानसिक और शारीरिक दृष्टि से उसका स्वास्थ्य अच्छा ना हो। यानी आप मानसिक हो, पागल वागल तो नहीं है, आपकी मेंटल मेंटल एबिलिटी कैसी है, आपका थोड़ा थोड़ा पागल वगैरह तो नहीं है, वो अगर आपकी सही है तो आप आसानी से ज्वाइन कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ परीक्षा जो होने वाली है दोस्तों हमारी दो सौ अंक की परीक्षा होगी और एक सौ साठ प्रश्न होने वाले हैं और सवा अंक का एक प्रश्न रहेगा। वही एक्चुअली में जैसे हमारा computer operator का था वही चीजें होंगी। और इसके अंदर होने वाला वाला क्या है होगा, और यहाँ पर परीक्षा परीक्षा होगी एवं दो भागों में होगी। तो परीक्षा जो होगी ऑनलाइन होगी और दो भागों में होगी, जिसकी समाप्ति ढाई घंटे की होगी, ठीक है। और प्रत्येक भाग सौ अंकों का होगा, मतलब कि जो दो भाग होंगे और सौ अंकों का होगा, दो सौ अंक का होगा। परीक्षा के प्रथम भाग जो होगा वो मानसिक स्वार्थ और तार्किक का होगा, और दूसरा जो भाग होगा दोस्तों वो सूचना प्रौद्योगिकी से होगा एवं सूचना प्रौद्योगिकी से। और लिखित परीक्षा में द्वितीय भाग जो होगा कंप्यूटर प्रोग्रामिंग से संबंधित होगा। देखिएगा पहले भाग में मानसिक स्वास्थ्य, सामर्थ्य और तार्किक शक्ति एवं सूचना प्रौद्योगिकी के क्वेश्चंस होंगे और दूसरा जो भाग होगा उसमें कंप्यूटर प्रोग्रामिंग से रिलेटेड सारी नॉलेज होगी। और प्रश्न पत्र का स्तर पद के लिए अपेक्षित न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता के अनुसार होगा। लिखित परीक्षा का पाठ्यक्रम एक के अनुसार दिया गया है, जो कि मैंने आपको ऊपर बता दिया है। ठीक है, तो यहाँ दो सेक्शन में पेपर होने वाला है। एक पहला सेक्शन होगा जिसमें 100 अंक होंगे और एक दूसरा सेक्शन होगा, दूसरे सेक्शन के पूरे के पूरे 100 अंक कंप्यूटर प्रोग्रामिंग से होने वाले हैं। पहले के अंक तो देखो मैथ, रीजनिंग और कंप्यूटर सूचना प्रौद्योगिकी से मिलेंगे और अगला जो सेक्शन होगा पूरी प्रोग्रामिंग से रिलेटेड वहां नॉलेज आएगी। यदि आपको वाकई में तगड़ी प्रोग्रामिंग आती है तो आप ये फॉर्म फिल करिए, आपके लिए फॉर्म बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा और आप इस फॉर्म फिल को करके हो सकता है शायद अपना सिलेक्शन ले ही लें। चलेगा, यहाँ सिलेबस के बारे में हम बताते हैं। हाँ, यहाँ पर जो हमारा सिलेबस है, यह मेंटल एबिलिटी यानी मैथ का सिलेबस है, या तार्किक रो होगा, आ, संकेत संबंधित विश्लेषण होगा, कोडिफिकेशन होगा, परसेंटेज टेस्ट वगैरह, word information test, letter and number series होगा, वर्ड एंड अल्फाबेट होगा, है ना, और ये चीजें होंगी, लेटर एंड नंबर कोडिंग होगा, डायरेक्शन सेंस टेस्ट होगा, लॉजिकल इंटरप्रिटेशन एंड डेटा, है ना, forcefulness of argument and determined implement meaning. Then यहाँ पर रीजनिंग और होने वाला है दोस्तों। रीजनिंग के अंदर यहाँ आने वाला है सिंपली क्या है, एनालॉजीज होगा, सिमिलैरिटीज होगा, डिफरेंसेस होगा, भिन्न होगा, स्पेस विजुअलाइजेशन, ये जो हमारा होगा, problem solving, analyse and judgement वाला सेक्शन, डिसीजन मेकिंग होगा, विजुअल मेमोरी हुआ, है ना, डिस्क्रिमिनेशन वगैरह होता है, या ऑब्जर्वेशन, है ना, रिलेशनशिप, कॉन्सेप्ट्स, अरिथमेटिक रीजनिंग, है ना, और वर्बल एंड फिगर क्लासिफिकेशन वाला सेक्शन, ये चीजें होने वाली हैं। यहाँ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के अंदर मेरे दोस्तों स्पेस वाला, प्रॉब्लम सॉल्विंग, एनालिसिस वाला, जजमेंट, ये सारा हमारा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से होने वाला है। दूसरा यहाँ क्लासिफिकेशन वगैरह चीजें होंगी और यहाँ लॉजिकल, डिजिटल लॉजिक से रिलेटेड प्रश्न होंगे। यहाँ digital logic function, minimisation, digitization, ये सारी चीजें अवेलेबल होंगी। कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन एंड आर्किटेक्चर से भी प्रश्न आएंगे, जैसे machine infrastructure and addressing modes, ALU, है ना, data path, CPU control designing, memory interface, IO interface, है ना। देन इसके बाद DMA, direct memory access, instructions, pipelines, cache and main memory, secondary storage. Programming and data structure से दोस्तों प्रोग्रामिंग होगा आपका इन फंक्शंस है ना, और ये चीजें होंगी। सी में प्रोग्रामिंग आपसे पूछा जाएगा। दूसरा यहाँ एल्गोरिथम से रिलेटेड चीजें भी होंगी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होगा। कंपाइलर की डिजाइनिंग कैसे होती है, ऑपरेटिंग सिस्टम में हम यहाँ पर विंडोज सर्वर का ऑपरेटिंग सिस्टम है, है ना, यहाँ उबुंटू, लाइनक्स का उबुंटू, यूनिक्स की कमांड टूल्स प्रोसेस वगैरह, और थ्रेड्स हुआ, इंटर प्रोसेस हुआ, कम्युनिकेशन, है ना, ये कुछ चीजें होंगी, डेडलॉक, सीपीयू शेड्यूलिंग वगैरह। और यहाँ वर्क प्लेस प्रोडक्टिविटी टूल्स भी अवेलेबल होंगे, वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट वगैरह। डेटाबेस भी आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पूछा गया है, E R model, relationship model वगैरह, ये चीजें यहाँ अवेलेबल होंगी। एसक्यूएल स्ट्रक्चर क्वेरी लैंग्वेज से अवेलेबल होगा, माई एसक्यूएल वाला डेटाबेस होने वाला है, या एसक्यूएल सर्वर वाला भी हो सकता है, या डेटा टेक्निकल मिररिंग वाला डेटा हो सकता है। Information system and software engineering का भी सेक्शन आएगा, कंप्यूटर नेटवर्क से रिलेटेड आने वाला है आपका। यहाँ पर लोकल एरिया नेटवर्क हुआ, ईथरनेट हुआ, है ना, और जितने भी प्रोटोकॉल्स हैं वो हुए, आईपी एड्रेस हुए, क्रिप्टोग्राफी हुआ, गेटवे, स्विच नेटवर्क, जितने भी नेटवर्क डिवाइसेस हुए, IPv six, IPv four, subnet mask वगैरह, क्लाउड कंप्यूटिंग वगैरह, ये सारी चीजें यहाँ आएंगी। वेब टेक्नोलॉजी में एक्चुअली एचटीएमएल की आपको नॉलेज होना चाहिए, सीएसएस की होना चाहिए, XML, basic concept of client server computing, ASP.NET का भी आपको पूरा ज्ञान होना चाहिए। यहाँ पर कंप्यूटर प्रोग्रामिंग के अंदर दोस्तों आपको इंट्रोडक्शन होना चाहिए, history of computing, future and computing और ट्रेंड्स इन प्रोग्रामिंग। लैंग्वेज के अंदर आपको सी लैंग्वेज का पूरा इंफॉर्मेशन होना चाहिए, सी लैंग्वेज में आपको प्रोग्रामिंग आनी चाहिए, सी प्लस प्लस की प्रोग्रामिंग डिटेल्ड में आनी चाहिए आपको, जावा की प्रोग्रामिंग होना चाहिए, पैरेलल कंप्यूटिंग में मेरे बच्चों M P I, open M P ट्रेंथ होना चाहिए, जावा स्क्रिप्ट की आपको टोटल नॉलेज होना चाहिए, इंटरनेट एंड वेब प्रोग्रामिंग के अंदर फाउंडेशन एंड इंटरनेट प्रोग्रामिंग आपके पास होना चाहिए। दोस्तों यहाँ पर और ये चीजें अवेलेबल हैं, इतना यानी यहाँ कंप्यूटर का बहुत तगड़ा सिलेबस दिया हुआ है यार, ऐसा वैसा ये सिलेबस नहीं है। हाँ, एक्चुअली मैं गेट लेवल का, नीट लेवल का सिलेबस दिया है, जिस बच्चे ने नीट गेट लेवल की तैयारी करी है और जिसकी कोडिंग यानी पर बहुत ज्यादा कमांड है, जिसकी कोडिंग पर कमांड है वही बच्चा इसका फॉर्म फिल करिए, अदरवाइज फॉर्म फिल मत करिए भाई, आप मुंह की गिर, गिरोगे, है ना, चलेगा। तो थैंक यू सो मच मेरे बच्चों ये वीडियो को देखने के लिए, और आशा करता हूँ ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा होगा और बच्चों के साथ शेयर कर दीजिएगा। और भी अगर आप इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, मैं आपको अवेलेबल करवा दूंगा। Thank you.